नमस्कार दोस्तों, YTBHARAT channel के स्नोफॉल प्रेडिक्शन सीरीज में एक बार आपका फिर से स्वागत है। आज की सीरीज में हम भारत के अलग-अलग प्रमुख हिल स्टेशनों का स्नोफॉल प्रेडिक्शन करने वाले हैं। फेब के फर्स्ट वीक का 1 से लेकर के 6 फेब 2021 का इन हिल स्टेशनों का स्नोफॉल प्रेडिक्शन आप देखेंगे और इसके साथ-साथ इन हिल स्टेशनों की और प्रमुख बहुत सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। इसी तरह की बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड इंफॉर्मेशन वीडियो देखने के लिए YTBHARAT channel को आज ही सब्सक्राइब करें, साथ ही में लगे बेल आइकन को दबाएं, ऑल को सेलेक्ट करें ताकि आगे आने वाले इसी तरह के बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो की सारी जानकारी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती रहे। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको बताना चालू करते हैं स्नोफॉल प्रेडिक्शन, और स्नोफॉल प्रेडिक्शन में मनाली की सबसे ज्यादा बात कर लेते हैं क्योंकि इस साल kashmir के बाद जो सबसे अच्छी स्नोफॉल पड़ी है वो मनाली के अंदर ही पड़ रही है और फेब के इस फर्स्ट वीक में भी संभावना बन रही है मनाली के ऊपर साइड के एरिया में, जैसे हमटा पास हो गया, अंजनी महादेव या सोलांग वैली में 3 से 4 फेब के बीच में स्नोफॉल पड़ सकती है। मनाली के लोकल सिटी में हो सकता है ना पड़े, लेकिन सोलांग वैली के अंदर स्नोफॉल पड़ने की संभावना मैक्सिमम अभी बनी हुई है 3 से 4 फेब के बीच में। तो अगर आप प्लान बना रहे हैं तो इस डेट के अराउंड में प्लान बना लीजिए। और मनाली जो बहुत ही सुंदर प्लेस है, खास करके स्पोर्ट्स एक्टिविटी सोलांग वैली में करने के लिए आप इसको चूज कर सकते हैं इन डेट्स को। अब बात कर लेते हैं, चलते हैं हिमाचल के एक और ब्यूटीफुल स्टेशन पर जहां पे अभी जनवरी के अंदर तो स्नोफॉल नहीं हुई है। मैं बात कर रहा हूं Shimla की। हो सकता है कुफरी या नारकंडा में 4 से 5 फेब के बीच में स्नोफॉल की संभावना बन रही है, तो आप वहां का टूर प्लान कर सकते हैं। अब चलते हैं हिमाचल के Dalhousie में, जहां पर 3 से 4 फेब के बीच में डायनकुंड पीक पर स्नोफॉल पड़ने की संभावना बन रही है। अब चलते हैं उत्तराखंड के औली में, 4 से 5 फेब के बीच में मैक्सिमम संभावना है उत्तराखंड के औली में स्नोफॉल पड़े, और स्कीइंग लवर्स के लिए तो ये किसी भी जन्नत से कम नहीं है। अब चलते हैं kashmir. kashmir में सोनमर्ग और Gulmarg में 3 से 4 फेब के बीच में स्नोफॉल पड़ने की संभावना बन रही है। आप प्लान बना लीजिए क्योंकि इस साल 20 सालों बाद सबसे अच्छी स्नोफॉल kashmir में देखने को आई है। आप भी जाइए, एंजॉय करिए अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ और बताइए अपना एक्सपीरियंस YTBHARAT पर कमेंट करके शेयर करिए।
इसके साथ साथ दोस्तों YTBHARAT पर एक्सपीरियंस शेयर करिए और साथ ही में अपने आप को YTBHARAT channel के इस एक्सक्लूसिव वीडियोस में अपने को पाइए, आप चूज कर सकते हैं। और इसके साथ साथ आपके लिए हम एक कॉन्टेस्ट भी लेकर के आए हैं। तीन सबसे अच्छे वीडियोस को हम सेलेक्ट करके उनको थाउजेंड रुपीस का गिफ्ट वाउचर अमेजन का देने वाले हैं, जिनका भी सबसे अच्छा होगा। और इसको भेजने के लिए मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपना ईमेल आईडी देने जा रहा हूं, naveen dot care two at the rate Gmail dot com. इस पर अपना एक मिनट का वीडियो बना करके भेजिए और उन सभी वीडियोस में से तीन वीडियो को सेलेक्ट करके हम जो भी अच्छे होंगे उनको थाउजेंड रुपीस का अमेजन वाउचर का कूपन भेज देंगे उनकी ईमेल आईडीज पर। अब आगे चलते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी देते हैं आपको। दोस्तों, मनाली के सोलांग वैली में रोपवे ओपन हो चुका है, आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। सात सौ रुपए में अप एंड डाउन की टिकट है। अटल टनल अभी खुली हुई है जब तक स्नोफॉल नहीं हो रहा है। पैकेज में अगर आप पांच साल से कम के बच्चों को ले जा रहे हैं तो उनका कोई भी चार्ज नहीं होता, वो फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं। श्रीनगर की फ्लाइट अब ओपन हो चुकी है, जब तक स्नोफॉल नहीं हो रहा है तब तक आप वहां पर आराम से पहुंच सकते हैं। लेकिन एक बार स्नोफॉल होने के बाद एक दो दिन तक स्नोफॉल बना रहता है और आपको होटल में ही स्टे करना पड़ता रहे। हिमाचल के अगर आप हमटा पास की बात करें तो अभी तीन से चार फेब से पहले आप वहां पर जाकर के स्नो का एंजॉय ले सकते हैं। दिल्ली से हिमाचल की रोडवेज बसें ओपन हैं, आप वहां पर आराम से सस्ते टिकट को लेकर के यात्रा कर सकते हैं दिल्ली से अगर हिमाचल प्रदेश जाना चाहते हैं। अब बात कर लेते हैं कौन-कौन सा सामान आपको ले जाना चाहिए, तो मैं अपने पिछले वीडियोस में भी बता चुका हूं, आप YTBHARAT channel पर जाकर के सर्च कर सकते हैं। तो जब स्नो पड़ती है तो वहां पर खास करके आपको स्नो कवर्ड कपड़े लेकर के जाने चाहिए, जैकेट्स लेके जाना चाहिए, अम्ब्रेला लेकर के जाना चाहिए, शॉक्स तीन चार जोड़ी कम से कम लेकर के जानी चाहिए। तो इन सब चीजों को लेकर के जाइए और सेफली हो करके आइए। जूते भी आपके अच्छे होने चाहिए जिनकी ग्रिप अच्छी हो। इसके साथ साथ सोलांग वैली में बहुत सारी स्नो एक्टिविटी आपको करने को मिलेंगी। आपको बता देता हूँ, ropeway, ATV ride, zorbing, skiing, paragliding, snow scooter, tyre ride, ये सब आप कर सकते हैं। और अगर आपको फोटोग्राफ्स क्लिक करवानी है तो वहां पर बर्फ से मोन्यूमेंट बना करके रखे होते हैं जिन पे डेट भी अंकित होती है। वहां पर जाकर के आप अपने पार्टनर के साथ, फैमिली के साथ फोटोग्राफ क्लिक करवा सकते हैं। नहीं तो सबसे अच्छा ये भी रहेगा कि आप अपने साथ ट्राइपॉड ट्राइपॉड स्टैंड वाले लेकर के जाइए और अपना जहां मन करे रिमोट के साथ उस ट्राइपॉड से आप अपनी फोटोग्राफ को क्लिक करवा लीजिए। उम्मीद करता हूं आज की वीडियो की जानकारी बहुत ही अच्छी और यूजफुल लगी होगी। इसी तरह की अन्य बहुत ही मनोरंजक जानकारी हासिल करने के लिए YTBHARAT channel पर बने रहें हमेशा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों, धन्यवाद।
Subscribe कीजिए YTBHARAT channel को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो और वो भी बिल्कुल फ्री में।